राधे राधे जी।
राधे राधे।
कहाँ से आए?
मैं नासिक महाराष्ट्र।
क्या करते हैं आप नासिक में?
मैं बैंक में ऑडिटर हूँ।
अच्छा, तो महाराज जी का सत्संग भी सुनते हैं आप?
हाँ, हमेशा।
कब से सुन रहे हैं?
करीबन छः महीने हुए लास्ट।
छः महीने। तो छः महीने में आपके जीवन में कुछ चेंजेस आए महाराज जी के सत्संग के प्रभाव से?
भाई जैसे परमानंद की प्राप्ति होती है ना, वैसा हुआ है, ऐसा मुझे फीलिंग आता है इस चीज़ की वजह से।
अच्छा
आपको कोई भी सोल्यूशन चाहिए, कोई प्रॉब्लम है, आप कोई भी अल्टरनेट वीडियो निकाल के वो सुन लीजिए, उसमें आपको सोल्यूशन मिलना ही है उस प्रश्न का।
जी जी
उसको सिर्फ आपको कोरिलेट करते आना चाहिए, बस फिर आपको उसमें से सोल्यूशन निकल जाएगा,
जी जी जी। मतलब जब से आपने महाराज जी का सत्संग सुनना स्टार्ट किया, आपके हर क्वेश्चन की आंसर्स मिलने लगे।
उसमें मिल ही जाता है। आप आपको बस कोई अल्टरनेट, आप जैसे वो रामचरितमानस में पीछे प्रश्नावली होती है, उस पे से किसी भी एक अक्षर पे जाके आप उसको चुनते हैं और वहाँ से उसकी एक पंक्ति तैयार होती है और उस पंक्ति का अर्थ निकालोगे तो आपको क्या करना है नहीं करना है सब समझ में आता है।
जी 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 बिल्कुल।
बस उसी तरीके से मैं सबको ये बोलूँगा कि आप अल्टरनेट कोई भी ऑप्शन एक वीडियो निकाल के देख लो यूट्यूब पे उनकी लाइब्रेरी में से, उसमें आपको सोल्यूशन मिल ही जाएगा आपके प्रश्न का।
जी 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 जी। तो जब आपने स्टार्ट किया महाराज जी का सत्संग सुना, तो महाराज जी की क्या क्या बातें सबसे प्रिय लगी आपको?
सब कुछ तो कर्म के आजू बाजू में ही है, तो कर्म अच्छा करना है तो क्या होता है ना कि कोई भी चीज़ हम लोग करते हैं नॉर्मली, उससे पहले उस चीज़ को उतना कोरिलेट कर्म से नहीं कर पाए, तो आप अभी अलर्ट रहते हैं हमेशा, तो उसकी वजह से।
जी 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 जी
और Bhajan Marg और Bhajan Marg और नाम जप, तो ये तीनों चीज़ें आपके आयुष्य में कैसे बदलाव लाएंगी और अपने आप फील करना स्टार्ट कर दोगे आप।
जी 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 जी। तो आप प्रयास करते हैं नाम जप करने में?
नाम जप करने का प्रयास करता हूँ जब भी टाइम मिले। हम लोग सुनते हैं यहाँ पे जो बी प्राग जी भी यहाँ पे कई भजन करके गए, हम लोग वो लगा देते हैं सुबह सुबह, तो हम हमारे साथ हमारे छोटे बच्चे वो भी वो सब भजन सुनते हैं और उसमें सब लोग विलीन हो जाते हैं।
जी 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 जी। तो आप महाराष्ट्र से, जैसे कि आपने बताया कि आप महाराष्ट्र से आए, तो विशेषतः Vrindavan महाराज जी से मिलने के लिए आए या किसी कारणवश आए?
इसीलिए आए सिर्फ, बाकी कुछ भी कारण नहीं है, सिर्फ महाराज जी से मिलने है।
महाराज से महाराज से मिलने के लिए। अच्छा, तो जब आपने जब आप स्टार्टिंग में महाराज से जुड़े तो आ, किसी के थ्रू महाराज से जुड़े या आप स्वयं?
मैं वीडियो वीडियो देखा, फिर उसके बाद उसी के थ्रू इंफॉर्मेशन वीडियोस में ही दिए था, Bhajan Marg जो उनका चैनल है उस पर।
अच्छा अच्छा अच्छा। जी जी। तो आप जब ने जब स्टार्ट किया आपने महाराज जी का सत्संग सुना, तो महाराज जी की क्या बातें सबसे एकदम प्रिय लगी जिसके कारण आप महाराज से इतना आकर्षित हुए?
अच्छे कर्म करो और कुछ नहीं है, बाकी सब तो यही रह जाना है, आपके साथ आपके कर्म आने हैं।
जी बिल्कुल।
और जो भी आपकी पिछले जन्मों की पोट्री है उसको अगर आपको यहाँ पे उसको ये रख के जाना है तो बस आपको एक तो कर्म अच्छे करना है और नाम जप करना है, बस वो दो चीज़।
जी। जी। तो जब जब उनका सत्संग सुनते उनको देखते तो मन में एक क्या भाव आता है?
परमानंद होता है और कुछ नहीं, सिर्फ देख के हो जाता है। कल तो मतलब फोटो भी नहीं निकाला, बस एक छवि जो कल आंखों से देखा तो वो मन में है, बस वो लाइफ टाइम रहेगी अभी हमेशा के लिए।
जी। जी जी जी। आप पहली बार शायद आ रहे होंगे अंदर, तो कैसा लग रहा है अभी जैसे कि अंधे महाराज जी भी आने वाले?
हम्म हम्म। सो ये लाइफ चेंजिंग मोमेंट बोलते हैं ना, वैसी वाली चीज़ें आज हमारे लिए। मैं, मेरी वाइफ, हम दोनों आए और ऐसा है।
जी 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 जी।
ठीक है, राधे राधे।
राधे राधे। राधे राधे जी।
राधे राधे।
कहाँ से आए?
हम सुल्तानपुर ज़िला से आए हैं।
सुल्तानपुर से। तो कैसे आना हुआ सुल्तानपुर से?
हमको श्री जी महाराज जी में हमको कांदा जी नज़र आते हैं, राधा जी, तो हमको लगन उनसे बहुत लग गई थी, इसलिए हम आ गए।
जी। तो वहाँ से क्या पैदल आ रहे क्या?
पैदल आए हैं 480 किलोमीटर।
चार सौ अस्सी किलोमीटर आप पैदल आए।
जी।
तो पैदल आने आपको किसी ने कहा था या आप, आप खुद की?
बस खुद की लगन है उनकी, उनके लिए।
अच्छा, तो ये प्रेरणा कैसे हुई कि मैं पैदल आ जाऊँ?
मैं पहले बहुत ज़्यादा मतलब इधर उधर घूमता था, मतलब कोई भी चीज़ में हमको मन नहीं लगता था। तो फिर मैं फ़ोन में अपने देखा फिर महाराज जी का वो, फिर धीरे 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 हमारी लाइफ चेंज होती गई। इसी हिसाब से फिर उसके बाद ऐसे ऐसे
तो क्या क्या चेंजेस है आपके जीवन में?
बहुत सारी चेंजेस आए। जैसे कि हम घूमते थे, नशे वशे में बहुत ज़्यादा लग गए थे, गलत संगत पकड़ लिए थे बहुत ज़्यादा, तो सारी चीज़ें सुधार आई उनके वीडियो देखकर। बस। और श्री राधे।
अच्छा, तो जब कब से महाराज से आप जुड़े?
ये हो गया दो तीन महीना हो गया।
तीन महीने। तो तीन महीने में आपके जीवन में इतना चेंजेस आया, तो जब आप पहली पहली बार महाराज से जुड़े तो क्या बात है सबसे महाराज की प्रिय लगे जिसके कारण आप महाराज से इतना आकर्षित हुए?
महाराज जी हर टाइम अच्छी बातें बताते हैं माता पिता के बारे में, हर हर एक बातें, सारी बातें उनकी अच्छी ही रहती हैं। बस धीरे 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 देखते देखते बस लगन लग गई। बस।
जी। तो कैसा लग रहा है अभी वहाँ से इतनी दूर से आप पैदल आए?
बहुत अच्छा, मतलब 20 साल हो गए मेरे लाइफ में, इतना खुशी मैं कभी नहीं था जितना खुशी यहाँ पे आने को हुआ था मैं।
जी जी। राधे राधे।
राधे राधे।
राधे राधे जी।
राधे राधे जी, जय श्री हरिवंश।
कहाँ से आए आप?
मैं पंजाब होशियारपुर से आया हूँ।
आप?
मैं रायपुर छत्तीसगढ़ से।
तो महाराज जी का सत्संग कब से सुनना स्टार्ट किया आपने?
मुझे डेढ़ महीना से ज़्यादा हो गया हुआ है। वैसे
आपको?
मैं दस महीना हो गए सुनते।
तो डेढ़ महीने में आपके जीवन में महाराज जी के सत्संग के प्रभाव से क्या बदलाव आया है जिसके कारण आप महाराज श्री के दर्शन करने यहाँ पे आए?
वैसे बेसिकली मेरा जैसे रेस्टोरेंट है तो हमारे वेज नॉन वेज दोनों बनता है, तो नॉन वेजिटेरियन थे हम लोग।
जी।
तो मैंने सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई को मतलब लास्ट छोड़ दिया, उसके बाद मैंने अभी तक खाया नहीं है, ना आगे कभी करूँगा।
जी।
ये अभी तक ये मैंने बदलाव देखा है।
जी जी।
तो जैसे जैसे श्री हरिवंश Premanand Ji को मैं आगे आगे देखूँगा, उनके सत्संग सुनूंगा, तो आगे से आगे बेटरमेंट मैं अपने आप में देखना पसंद करूँगा।
जी। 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 आपके लाइफ में कुछ चेंजेस आया है अलेवन मंथ में?
इलेवन वन में उनको सुन सुन के सब समझ आने लगा कि मतलब क्या है दुनिया और मतलब लाइफ कैसी होनी चाहिए करके।
जी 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 जी
और जो मतलब गुस्सा आता था उस पर कंट्रोल हुआ है।
जी जी। तो जब आपने स्टार्टिंग में महाराज जी का सत्संग सुना पहली बार, जब आपको यूट्यूब के थ्रू मिला मिला होगा, तो जब आपने स्टार्टिंग में महाराज जी का सत्संग सुना तो, तो महाराज जी के सत्संग में ऐसा आपको क्या मिला जिसके कारण आप महाराज जी के सत्संग सुनना स्टार्ट किए?
जी जी जी। पहले क्या हुआ कि पहले मैं मेरे को मेरी सिस्टर्स ने भेजा कि आप देखो, मैंने उनको बोला मैं नहीं देखूंगा, मैं मुझे नहीं, मैं कभी, क्योंकि हम लोग राधा स्वामी तो हम लोग नहीं देखते, मैं नहीं देखूंगा।
जी जी। जी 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 जी।
तो उसके बाद फिर दोबारा पता नहीं क्या हो गया, एक डेढ़ महीने के बाद मुझे मतलब मेरे पास वीडियोस I और जो जो मैं मेरे प्रॉब्लम थी लाइफ में वो वो मुझे मेरे सामने आ गई।
जी। जी। जी।
तो उसको फिर मैंने थोड़ा सुनना शुरू कर दिया, सुनते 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 अब इतना तड़पन मच गई अंदर कि बस मुझे अभी जाना है। तो आज पहला ही मतलब कल आया हूँ मैं, तो आज दर्शन मुझे आज मेरे को लगता है कि हो जाएंगे और आज मौका भी मिल गया सत्संग में बैठने का, तो बहुत बड़ी बात है मेरे लिए तो ये, बहुत ज़्यादा।
जी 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 जी। आप महाराज से कैसे आकर्षित हुए?
महाराज जी से मैं मतलब ये अभी 2023 में जनवरी से जब और एकदम ज़्यादा अट्रैक्शन हो गया, उसके पहले ही सुनता आ रहा था तो सब समझ आने लगा, लेकिन अभी ये 2023 से और ज़्यादा खिंचाव महसूस होने लगा महाराज जी से।
जी जी जी। जी। तो महाराज जी के आप जैसे ग्यारह महीने हो गए आपको सुनते सुनते, तो महाराज जी के सत्संग में क्या क्या बातें महाराज जी की सबसे आपको प्रिय लगती है?
हाँ, उनकी प्रिय लग, लगती है कि जैसे मर्यादा में रहना और अपनी सीमा नहीं लांघना और अच्छे से रहना और सब में श्यामा श्याम देखना।
जी।
जैसे कि आपने कहा कि आप स्टार्टिंग में आपकी बहन ने आपको भेजते सत्संग, तो महाराज जी की कौन सी बात ऐसी लगी कि जिसके कारण आप महाराज जी से आकर्षित हुए?
सबसे पहले तो जब वो हंसते हैं ना तो वो इतना खिंचाव होता है उस चीज़ में कि मतलब उनको दिल करता है कि बार बार सुने कि वो हंसते हैं जब, मतलब वो सबसे बड़ी चीज़ लगती है मुझे। तो दूसरी बात यह है कि जब वो ब्रह्मचर्य, आजकल का जो टाइम चल रहा है, और सबसे बड़ी बात वो ब्रह्मचर्य के ऊपर कर रहे हैं और मांस शराब मदिरा के ऊपर कर रहे हैं, तो ये आज का जीवन में सबसे इम्पोर्टेंट यही चीज़ है।
जी जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
इनको अगर हम लोग छोड़ दें, ब्रह्मचर्य का पालन करें, ये सबसे बड़ी चीज़ है जो हम जैसे यूथ को फॉलो करनी चाहिए और इसी में सच्चाई है।
जी जी बिल्कुल
इसको अगर हम आग्रह करते हैं अपने अंदर तो मतलब आगे कुछ भी कर सकते हैं, इतनी ताकत रखता है इंसान। तो अगर ब्रह्मचर्य का हम लोग पालन करते हैं अपना।
जी जी।
जी, जय श्री राम।
राधे राधे जी। राधे राधे जी।
राधे उदयपुर राजस्थान।
कहाँ से आए आप? आप
सिरसा हरियाणा से।
महाराज जी का सत्संग कब से सुन रहे हैं आप?
सर मुझे दो महीने हो गए।
आपको
तकरीबन पाँच महीने।
तो दो महीने में आपके जीवन में क्या चेंजेस आया जिसके कारण आप महाराज श्री के दर्शन करने यहाँ पे आए?
सर जैसे कि पॉजिटिव सोचना, जो भी नेगेटिव वाइब आ रही है उसको किस तरह से पॉजिटिव ले सकते हैं, है ना, उसको कन्वर्ट करना, ये सब, और मेनली फोकस, कंसंट्रेशन, ये सब बढ़ा है।
जी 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 जी। क्या करते हैं आप?
जी मैं जॉब कर रहा
अ, आपके जीवन में क्या चेंजेस आया जब से आपने स्टार्ट किया महाराज जी का सत्संग सुनना?
महाराज जी को सुनने के बाद गुरु महिमा और राधा राम की महिमा के बारे में परिचय मिला। उससे पहले कृष्ण जी को जानते थे, लेकिन गुरु महिमा और राधा राम के इतना परिचय नहीं था।
जी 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 जी
तो महाराज जी को सुनने के बाद उनके बारे में पता चला और उसको अपने जीवन में ढालने की कोशिश कर रहे हैं।
जी जी जी। तो जब आप पहली बार महाराज से जुड़े तो महाराज जी की क्या बात सबसे प्रिय लगी जिसके कारण आप महाराज जी से इतना आकर्षित हुए?
हूँ। जैसे कि उनका यह कहना है कि कोई भी डिफ़िकल्टी अगर आती है तो उससे हारना नहीं है ना, राधे राधे, बस आप एक ही काम करिए, बस राधे राधे से फिर सब अच्छा होगा।
जी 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 जी।
यही चीज़ मोटिवेट करती है कि हाँ सब अच्छा होगा।
अच्छा, इसके कारण आप महाराज से जुड़े गए।
जी।
अच्छा, आपको क्या क्या बातें महाराज जी की सबसे एकदम खास प्रिय लगती है?
महाराज जी की हर बात ही प्रिय है। महाराज जी की हंसी, महाराज जी का वाणी, वाणी सुन के ही दिल में तसल्ली हो जाती है महाराज जी को। तो ऐसा बस मन करता है कि सारी रात उनको ही सुनते रहें बस।
जी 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 जी। तो आपके डेली लाइफस्टाइल में कुछ चेंजेस आया?
यही है कि भगवान का नाम लेना शुरू कर दिया है। पहले शारीरिक और धन की सेवा और तन की सेवा जो मैं करता था, जितने जितना मैं काबिल था उसमें मन की सेवा इतनी नहीं करता था, तो अब मन की सेवा करनी शुरू की है।
जी जी जी।
महाराज जी की का भी मैंने सुना था कि भाई मन की सेवा ज़रूरी होती है तन और धन के साथ साथ, तो मन की सेवा करनी शुरू की है। ये बदलाव आया है।
अच्छा, तो फर्स्ट टाइम आ रहे हैं Vrindavan?
Vrindavan मैं सेकंड टाइम आ रहा हूँ, तकरीबन बारह तेरह साल पहले आया था।
अच्छा, आप पहली बार आ रहे हैं, तो कैसा लग रहा है अभी यहाँ पे आके?
जी, पहली बार। बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा एनवायरनमेंट है।
अच्छा, राधे राधे।
जी, राधे राधे।
राधे राधे।
राधे राधे।
कहाँ से आए आप?
फरीदाबाद से।
आप
वाराणसी, काशी।
कहाँ से से आए? तो महाराज से कब से जुड़े हैं आप?
साल भर हो गया जी।
आपको
मुझे तीन साढ़े तीन महीने।
तीन साढ़े तीन महीने हो गया। तो तीन साढ़े तीन महीने में कुछ चेंजेस आया लाइफ में आपके महाराज जी के सत्संग सुनने से?
जी, पहले मैं माला नहीं करता था, पूजा पाठ तो करता था, बट अब मैं माला करता हूँ और प्रभु जी के बातों पे पूरा विचार करता हूँ और उनके मार्गदर्शन पे चलने की प्रयत्न करता हूँ।
जी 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 जी। तो महाराज जी के सत्संग सुनने से नाम जप में रुचि बढ़ी आपकी?
जी जी।
आपके जीवन में कुछ चेंजेस आया?
अपने जीवन में चेंजेस बहुत सारे आए हैं। जैसे पहले होता था कि भाई छोटी छोटी चीज़ों पे गुस्सा आने लगा, कुछ भी हुआ। अभी होता है कि बंदे को शांत रहना चाहिए, बिल्कुल तसल्ली से काम हो, जो काम प्यार से हो सकता है वो जल्दबाजी या किसी भी तरीके से नहीं करना चाहिए आदमी को। और दूसरों के प्रति जितना काम आ सकता है बंदा वो आना चाहिए। कहीं किसी ज़रूरतमंद को खाने की व्यवस्था करा सकते हो वो कराना चाहिए। अगर ऊपर वाले ने किसी लायक आपको या बनाया है कोई, अगर आप सक्षम हो तो ज़रूर करना चाहिए। किसी भी रूप में जिस तरीके से कर सकते हो, मतलब अपनी हद सीमाएं पार करके भी करना चाहिए, अपना मानना ये है। वो चाहे आप कहीं किसी को ब्लड की ज़रूरत है, आप उसे जानते हो नहीं जानते हो, अगर किसी की कॉल आई भाई वहाँ किसी को परेशानी में तो आप चले जाओ भाई, आप सक्षम हो, ऊपर वाले ने बनाया है।
जी जी
और ऐसे ये सब करके मैंने जो अब तक अनुभव करा इस चीज़ को कि भाई अगर आप ऐसा करते हो आजकल दुनिया भर की ऐसी बीमारियां चल रही हैं, बहुत परेशानियां लोगों के साथ है।
जी
आप दूसरों के प्रति बिना किसी स्वार्थ के अगर काम आते हो, मैं अपना बताऊं, मेरे को साल साल दो दो साल हो जाते हैं, मैं एक सिंगल दवाई नहीं खाता।
जी जी।
तो मैं इसको कृपा इस रूप में मानता हूँ कि अगर मैं किसी के ऐसे काम आ रहा हूँ तो उस रूप में मेरे को फल ये मिल रहा है।
जी
अगर आदमी माने तो मतलब बहुत सारे रूप ऐसे हैं जो आपको मिल जाता है, पर इंसान समझ नहीं पाता कि हमें यहाँ ये ऐसे ऐसे मिल रहा है।
जी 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 जी।
आपके घर में, घर आप पहुँच रहे हो, आपके घर के सारे सदस्य स्वास्थ्य रूप से ठीक हैं, तो ये भी ऊपर वाले की कृपा है।
तो महाराज से आपको ये प्रेरणा मिली दूसरों की सेवा करने की?
हाँ, ये तो देखो पहले से भी करते आ रहे हैं। बाकी अगर मैं किसी काम को पचास परसेंट करता था तो आज अस्सी नब्बे परसेंट पे पहुँच चुका हूँ उस चीज़ को करते हुए।
जी। तो जब से महाराज से जुड़े तो क्या क्या बातें महाराज जी की सत्संग से बहुत ही आपको मोटिव आपको मोटिवेशन लगी?
यही मैं बेसिकली तो यही समझ में आया कि भाई आदमी को दूसरे की मदद करनी चाहिए, उसके काम आना चाहिए, ज़रूरतमंद के पास आपको खुद पहुंचना चाहिए। अगर आपको लग रहा है चलते फिरते में कोई, चलते फिरते भी अगर कोई चल रहा है उससे रुक के पूछ लो भाई कोई परेशानी कोई दिक्कत कैसी, अगर लग रहा है कि है कोई परेशानी या रोटी बंदे को नहीं मिल पा रही या कोई दवाई की ज़रूरत है अगले को या किसी भी रूप में, मतलब जितना बेहतर से बेहतर आप कर सकते हो सामने वाले के लिए वो करना चाहिए।
क्या करते हैं आप वैसे?
मेरा नहर पार बिजनेस है, लैपटॉप रिपेयरिंग, मोबाइल रिपेयरिंग।
जी। तो जब आपने पहली बार महाराज जी का सत्संग सुने तो कैसे जुड़े फिर महाराज से पहली बार?
रील्स वीडियो देखते रहे और मेरी दीदी ने मुझे बताया था, क्योंकि मैं पहले पूजा पाठ करता था, का, काशी से हूँ, बनारस से, तो रुद्राष्टकम ये सब पढ़ता था।
अच्छा। जी। जी जी।
तो फिर दीदी ने मुझे शेयर किया वीडियो, फिर वीडियो देखता रहा, मेरी रुचि बढ़ती गई और मैं जुड़ता चला गया।
अच्छा, फर्स्ट टाइम आ रहे हैं आप भी पहली बार आ रहे हैं?
जी।
नहीं, दूसरी बार आया हूँ।
अच्छा।
मतलब मेरा दिन का चौबीस घंटे में से ऐसे है कि मेरे व्हाट्सएप स्टेटस पे अगर आप देखेंगे तो फ़ोन के अंदर महाराज जी के वीडियो के अलावा कुछ नहीं मिलता।
जी जी।
और मेरे कॉन्टैक्ट्स में काफ़ी सारे ऊपर वाले की दया से बंदे हैं, तो मेरी तरफ से ये होता है कि विद इन ट्वेंटी फोर आवर में कोई ना कोई अपडेट करता हूँ, जिससे मैं कह रहा हूँ मेरे में तो देखो बहुत प्रभाव फ़र्क आया है।
जी जी जी।
और मेरे सुनने से अगर कोई जुड़ेगा तो उसके में भी फ़र्क आना ही आना है, उसमें कोई भी if no but या बात ही नहीं है।
जी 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 जी। तो कैसा लग रहा है अभी यहाँ पे?
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, मतलब शब्द में नहीं बता सकता हूँ, बहुत बढ़िया लग रहा है।
राधे राधे।
जी, श्री हनुमान जी।
राधे राधे जी।
राधे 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 राधे।
कहाँ से आए आप?
मैं बड़ौदा से हूँ।
अच्छा, क्या करते हैं आप बड़ौदा में?
मैं इंजीनियर हूँ, लार्सन एंड टुब्रो कंपनी।
अच्छा, तो महाराज जी का सत्संग कब से सुन रहे हो?
मैं साढ़े चार महीने के आसपास से सुन रहा हूँ।
साढ़े चार महीने।
हाँ जी, साढ़े चार महीना।
तो जब से महाराज जी का सत्संग सुनना स्टार्ट किया है, जीवन में कुछ परिवर्तन आने लगा?
परिवर्तन व्यवहार में तो अभी आएगा, धीरे धीरे आएगा, बट अभी नाम जप में रुचि होने लगी है।
जी।
पहले नाम आज तक नहीं नाम जपा हमने, सिर्फ परमात्मा को मानते थे, पूजा करते थे, इतना ही था।
तो
अब थोड़ा सा उस दिशा में कर रहे हैं आगे।
तो महाराज जी के सत्संग से नाम जप में आपकी रुचि बढ़ने लगी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, कोई संदेह ही नहीं।
तो जब आप पहली बार महाराज से जुड़े तो आपको किसी ने प्रेरणा की है महाराज जी से या आप खुद जुड़े?
मुझे मेरे एक मित्र ने एक वीडियो भेजा था, उस समय इशू चल रहा था वो ढोल गवार शूद्र पशु नारी पे, तो उनका एक वीडियो आया तो मुझे मतलब इतना आनंद आया, और वो सारे मेरे दो जो दुविधा थी उस पर्टिकुलर श्लोक को लेके, पद को लेके, वो भी मेरी भी खत्म हो गई।
जी। जी जी जी
उस दिन से तो बस मैंने जितने भी उस समय मेरे ख्याल से सिक्सटी सेवेंटी एकांतिक वार्तालाप आ चुके थे, तो अब तक फिर मैंने पहले सारे डाउनलोड किए और फिर रोज डेली के एक दो एक दो एक दो सुनने शुरू किए।
जी जी
आज भी वो कार्यक्रम निरंतर जारी है, और जब खत्म हो जाता है तो दोबारा एक से शुरू कर देते।
जी जी। अच्छा, तो जब आपके मित्र ने आपको वो वीडियो सेंड किया था तो महाराज जी की क्या बातें आपको सबसे एकदम प्रिय लगी जिसके कारण आप महाराज से जुड़े हैं?
उनका जो आकर्षण है ना जी, बस उसके अलावा कुछ है ही नहीं।
बिल्कुल।
वो जो तेज है, जो बोला नहीं जा सकता,
जी जी। तो जब जब उनको देखते हैं, उनका सत्संग सुनते हैं, तो मन में क्या भाव आता है?
साक्षात समझ आते हैं हमें तो।
अच्छा, तो जैसे कि आपको कितने महीने आप बोले थे, कितने महीने हो गए थे?
साढ़े चार महीना हो।
साढ़े चार महीने। तो साढ़े चार महीने तक तो आपने काफ़ी महाराज जी के सत्संग सुना होगा।
हम्म।
तो एक महाराज जी के जो कॉमन बात, जैसे कि को, को भी क्या बात सबसे एकदम मतलब खास लगती है उनके सत्संग में?
उनका एक खास बात लगता है, उनका कोई वो नहीं है कि भाई तुम ये काम करो, जो मन में आता है वो काम करो, जो मन जिसमें परमात्मा में रुचि है वो करो, जो जो मंत्र जाप करना चाहते हो वो करो, जो अपना इष्ट है आपका उसकी पूजा करो, सबसे बढ़िया।
जी जी
अपना वो बाद में बोलते हैं कि राधा राधा करो तो वो तो है ही है, बट वो सबसे अच्छा है कि उसमें कोई वो नहीं है कि भाई भाई शिव जी को मानने वाले हैं तो ये नहीं पूजा कर सकते, इसमें वो नहीं है।
जी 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 बिल्कुल
सबसे अच्छी बात उनकी वो।
जी
दूसरा कोई मोटिव नज़र नहीं आता, जो लोगों का आजकल जो चल रहा है वो मोटिव नहीं समझ आता।
बिल्कुल जी जी जी
उनका मोटिव सिंपल है कि आप नाम जप में अपना काम कल्याण करो, बस यही।
जी। तो अगर देखा जाए कि आपके पूर्व के जीवन और चार महीने के बाद, तो क्या इसमें क्या अंतर आया है?
हम्म।
अंतर अभी मैं कुछ नहीं बोलूँगा जी अंतर क्या आया है, बट अंतर आएगा।
जी जी। तो दोनों में से आप कौन सी में ज़्यादा आन- आनंदित है?
ये ये आनंद है, हाँ, इससे ज़्यादा आनंद कोई भी नहीं।
ये वाला जीवन।
बिल्कुल जी बिल्कुल, कोई संदेह नहीं।
जी। तो अभी महाराज से जुड़ने के बाद आपको कैसा लग रहा है?
आनंदित महसूस हो रहा है जी। मैं तो अपने परिवार वालों में छोटे छोटे बच्चों को भी वही सिखा रहा हूँ। अभी पर पत्नी को भी लाया हूँ मैं।
अच्छा। अच्छा, तो पहली बार आ रहे हैं आप?
हाँ, मैं पहली बार
अच्छा, तो कैसा लग रहा है अभी यहाँ पे आके महाराज जी आने वाले?
आनंदित हूँ, आनंदित हूँ मैं, रोमांचित हूँ।
अच्छा, राधे राधे।
राधे राधे।
राधे राधे जी।
राधे राधे।
कहाँ से आए आप?
लुधियाना पंजाब।
राजकोट गुजरात।
अच्छा, तो गुजरात से विशेषता महाराज जी से मिलने के लिए आए Vrindavan या किसी कारणवश आए?
नहीं, मैं जयपुर जॉब करता हूँ, तो जयपुर से महाराज जी के दर्शन करने और Vrindavan में दर्शन करने आया हूँ।
अच्छा अच्छा, कब से सत्संग सुन रहे हो
छः सात महीनों से सुन रहा हूँ।
आपको?
मुझे अब चार पाँच महीने हो गए।
तो चार पाँच महीने में क्या क्या बदलाव आया आपके जीवन में?
जो मैं अपने नित नेम से टूटा हुआ था, मैं गुरु ग्रंथ साहब जी को फॉलो करता हूँ। पिछले चार पाँच साल से बिजनेस के चक्कर में अपनी रूटीन से टूट गया था, मगर बाबा जी को सुनने के बाद वो रूटीन को वापस ला रहा हूँ अपनी ज़िंदगी में, और काफ़ी चेंजेस आ रहे हैं, अपने परमात्मा के साथ जुड़ने का मौका मिल रहा है।
जी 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 जी। आपके जीवन में क्या क्या परिवर्तन आया?
जैसे भैया ने जैसे बताया कि भक्ति मार्ग पे आगे कैसे बढ़े और जो हम छोटी छोटी जीवन में गलतियां करते हैं उनको हम गलतियां को रोके और हम अपने आध्यात्मिक जीवन को कैसे आगे बढ़ा सकते हैं, वो महाराज जी की कृपा से पता चला है।
जी जी जी। तो जब आपने स्टार्ट में महाराज जी का सत्संग सुना तो महाराज जी की क्या क्या बात आपको सबसे एकदम खास लगी?
एक तो सबसे बड़ी बात जो गुरु ग्रंथ साहब जी का उद्देश्य है कि एक परमात्मा, वही बाबा जी बोलते हैं कि एक एक निरंकार, एक वाहिगुरु, एक राम, एक अल्लाह, जो उनका मनोरथ है वही मुझे सबसे बढ़िया लगा कि वो एक ही और लोगों को अग्रसर कर रहे हैं।
जी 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 जी
और ये बहुत कम लोग हैं जो हमारे नॉलेज में कि ये चीज़ हर कोई नहीं बताता कि एक ही तरफ तुरना है, एक ही तरफ जो अग्रसर कर रहे हैं वही चीज़ सबसे बढ़िया लग रही है।
जी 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 जी। आपको क्या क्या बातें महाराज जी की सबसे प्रिय लगती है?
जिससे उन्होंने अपने बचपन से कठिन भक्ति की, वो मुझे बहुत अच्छा लगता है कि उन्होंने इतनी कठिन परिस्थिति में भी उन्होंने भक्ति शुरू रखी और जैसे उनको जो बीमारी है वो, वो भी उन्होंने स्टार्ट उनके साथ भी भक्ति रखी, वहाँ पे उन्होंने भक्ति नहीं छोड़ दी।
जी
तो
जी। तो आपके डेली लाइफ स्टाइल में कुछ चेंजेस आया?
हाँ, बहुत सारे, जैसे जो उनका जो मंत्र बोलते जी कृष्ण हर परमात्मा ने, तो वो मैं चैंटिंग करता हूँ कभी कभी। और जैसे भगवान का दर्शन करने की ट्राई करता हूँ कि दर्शन करने जाएँ और नाम जप करता हूँ जी।
आपकी डेली लाइफ स्टाइल में?
मेरी लाइफ स्टाइल में चेंजेस आए, मेरा बिजनेस है थोड़ा हार्ड है, बट मैं अपने बिजनेस में परमात्मा का नाम हमेशा याद रखता हूँ, चाहे वाहेगुरु हो चाहे राम हो, हमेशा बाबा जी का कीर्तन मेरे सामने चलता रहता है। जो कथा चलती चलती रहती है उससे बहुत प्रेरणा मिलती है कि हर टाइम जुड़ने का मौका मिल रहा है मुझे मेरे भगवान से।
जी राधा नाम। राधे राधे।
राधे राधे।